शतिद्गड विधां सभा चुनाओं के लिए नतीजे 3 दिसंबर को सामने आ जाएंगे उससे पहले शुकरवार शाम जारी हुए एक्जिट पोल के मताबिक प्रदेश में कॉंग्रिस को बढ़त मिलती दिखाई दे रही है एक्जिट पोल पर मुखी मत्री उपेश बगेल ने कहा कि एक्जिट पोल के आकड़ों में समानता नहीं है लेकिन दो दिन बाद तो सभी आकड़े एक समान होंगे एक्जिट पोल चलने दीजिए सरकार हमारी बनेगी भारी बहुमत से बनेगी मुखी मंत्री बगेल ये भी कहा कि अभी 6-7 सर्वे हुए हैं और किसी के भी आगड़े एक समा नहीं हैं हमने 75 पार का लक्ष रखा था हम उसी के आसपास ही रहेंगे लेकिन दो दिन बाद वो सब के आख सभी पॉल जो है एक समान होंगे तो एक जीट पॉल चलने दीजिए लेकिन सरकार हमारी बने गिए भारी भॉमत से ठीक है उससे और अधिक जायेगा वो जो 57 है ना वो 75 इधर उधर होगा कि बिल्कूल करने जरूरत नहीं है और उन नहीं कर पाएंगे ठीक है ठीक है ठीक है पुरी बहुमत है अपने मेहनत पर हमको भी स्वास है जनता पर फरोसा है चैसा सर्वे हुए हैं किसी का आंकड़े मिलते जूलते नहीं है ना और यह है कि हमने लक्ष 75 पार का रखा था ह हम उसी आस पास रहेंगे